हे गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे गाइस। और प्लीज़ जो चैनल पे न्यू आते हो, मुझे पहली बार देख रहे हो, मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो, तो please subscribe my channel bell icon के साथ में गाइस। और प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और फुल वीडियो देखिएगा। तो यहाँ पे नाइट का है तो मैंने सारा काम कर लिया है रात के जो भी थे। फिर यहाँ पे मॉर्निंग हो गई है। गुड मॉर्निंग गाइस। तो हम अभी अनिका इधर पूजा लेटी हुई थी और मम्मी पापा आए थे, जैसा हमने आप लोगों को बताया ही था। इतनी लड़ाई झगड़ा हुआ था मेरी ससुराल में मेरे आने से। तो देख लो भैया और अनिका इधर जग गई है और उस साइड मम्मी पापा हैं। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी गाइस। मूड बहुत ही ज़्यादा ऑफ था हम लोगों का। इधर अनिका अपने मामा से बातें कर रही थी और मैं लेटी हुई थी, बस उठने वाली थी। इधर मम्मी पापा देख लो, सब दोनों लोग बैठे हुए हैं और काफ़ी टेंशन में है ना, इतना वो वो हो गया ना लड़ाई झगड़ा, मम्मी पापा को तुरंत से आना पड़ा क्योंकि आप लोग समझ ही सकते हो। मैं आई और तुरंत से फ़ोन आया और उसके बाद से मम्मी पापा को तुरंत आना पड़ा। तो वो भी बहुत मिस कर रहे थे। बाबू को कह रहे थे भैया होते तो शायद ये दिन हम लोगों को ना देखना पड़ता, ऐसे कभी होता ही नहीं। तो यहाँ पे मम्मी बात कर रही थी किसी से, बत, सारी बातें बता रही थी जो जो यहाँ पे हुआ है। और मम्मी ने बोला फटाफट तैयार हो जाओ, तुमको अब यहाँ नहीं रुकना है। इस वजह से गाइस हम लोग अब जा रहे हैं अपने घर, क्योंकि जहाँ पे जान का ख़तरा हो वहाँ पे नहीं रुकना चाहिए। यहाँ पे ऐसा ही बोला गया और मैं आते ही रोई थी। यहाँ पे आते ही आते इतना लड़ाई झगड़ा हुआ, ये उसी दिन की क्लिप है जिस दिन ही मैं आई थी।
गुड मॉर्निंग गाइस तो सुबह के हो गए हैं दस और हम लोग जा रहे हैं एक ही दिन बस आए और चले।
तो थोड़ा सा मैंने शूट करा था।
पैकिंग हो गई है। ये देखो बस आए तो कुछ और सोच के थे लेकिन हुआ कुछ और ही। मम्मी पापा सभी लोग आए थे, मेरे साथ नहीं आए थे, उसके दूसरे ही दिन आ गए थे, यानी कि आज कल, सॉरी कल आए थे मम्मी पापा। बहुत कुछ हुआ है यहाँ पे, बताऊंगी आप लोगों को। अभी जाना है मुझे, बहुत दिमाग पागल है। ठीक है, बाद में बताऊंगी कि अब निकलना है।
तो गाइज़ यहाँ पे हम रेडी हो गए थे, फिर थोड़ा छत पे आए तो थोड़ा बहुत सूट कर रहा मेरे ये प्लांट देख सकते हो कितना ग्रो कर रहे हैं ना, बहुत अच्छे से चल गए थे। तो वही मैंने थोड़ा बहुत सूट कर लिया, बहुत ज़्यादा ठंड थी, कोहरा भी बहुत ज़्यादा पड़ रहा था और रुकना बिल्कुल भी सही नहीं था। और हम लोग भूखे भी थे, मम्मी जिस दिन आई थी उस दिन वो पूड़ी लेके आई थी, फिर पापा गए थे मार्केट, तब लेके आए थे सब्जी, तब खाना बना था, तब हम लोगों ने खाया। तो मैं बोल रही थी मैं नहीं जाऊंगी, मैं यहीं रुकूंगी, तो पापा ने बोला नहीं यहाँ रुको नहीं, क्योंकि कैसे खाओगी कैसे क्या करोगी, इस वजह से हमें जाना पड़ा घर। तो पूरी बात मैं नहीं बताई हूँ आप लोगों को।
गाइस हम लोग आ गए घर। आते ही आते मैं लेट गई हूँ बस। कपड़े भी नहीं चेंज करे हैं। बहुत तेज़ से सर दर्द हो रहा है और बज गया है चार, कुछ खाया पिया भी नहीं है, सिर्फ़ चाय पिए थे सुबह। और तब से ऐसी ही हूँ, चार बज गए हैं शाम के। और कुछ भी बोलने की बिल्कुल भी ताकत नहीं रह गई अंदर। इतना मूड ख़राब है ना मेरा, इतना कि पूछो मत। अभी थोड़ी देर में आप लोगों से मिलेंगे। तो गाइस आने के बाद थोड़ी देर हमने आपसे बात करी थी, उसके बाद से अभी मिल रहे हैं रात को, बज गए हैं रात के आठ, रात बज, रात के आठ बजे मिल रहे हैं आपसे। मूड बिल्कुल भी सही नहीं है, पता नहीं बोलते क्या है, निकलता क्या है। लेकिन ब्लॉग भी कंप्लीट करना था और क्या बात है, क्या नहीं। क्योंकि मेरे ना यहाँ पे यहाँ पे दर्द होने लगता है। जब ज़्यादा मुझे टेंशन होती है या तो मैं ज़्यादा रोती हूँ, तब मुझे यहाँ पे पेन होने लगता है बहुत तेज़ से। पेन स्टार्ट हो जाता है मुझे इस वजह से। और अभी अनिका नीचे है तो सोचा तो ब्लॉग को एंड कर दूँ और अभी आ रही होगी वो। खाना खा चुके हैं हम लोग, खाना पूजा आई और पूजा ने ही बनाया, हमने कुछ नहीं करा क्योंकि हम लोगों ने कुछ खाया भी नहीं था इस वजह से। तो दाल चावल ही इतने टाइम बना था तो वही अभी हम लोगों ने खा लिया है। खा के हम अभी आए, अब हम लेट जाएंगे क्योंकि मुझे हो रहा है दर्द बोलने में ना बहुत दिक्कत सी हो रही।
तो गाइस हम चले अब सोने क्योंकि मेरा बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। आवाज़ बहुत ज़्यादा स्लो आ रही थी, इस वजह से मैं, मैंने वॉइस ओवर करा। तो मैं वही बता रही थी कि आप लोगों को सुबह मिलती हूँ और मैं अब सोऊंगी तो थोड़ा सा शायद मुझे अच्छा लगे क्योंकि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था इस वजह से। तो मॉर्निंग में मिलते हैं आप लोगों से। तो गाइस मॉर्निंग हो गई थी, मॉर्निंग के यहाँ पे ग्यारह बजे थे, धूप आ गई थी तो मैं बाहर बैठी थी, तब तक मलाई मक्खन वाले भैया आ गए। तो बोलने लगे खा लो, तो मैंने कहा ठीक है खा लूँगी। और मुझे बचपन की याद आ गई, बचपन में हम लोग बहुत खाते थे। तो ये भैया मुझसे कहने लगे कि तुम्हारी तो शादी हो गई थी तो ऐसे क्यों रह रही हो मतलब यहाँ। और मैं तो मैंने कहा आपको कैसे पता मेरी शादी हो गई थी? <laughs> तो कहा नहीं मैंने देखा है, मैं तुम्हारे मोहल्ले में कब से आता हूँ तो मैंने देखा है तुम्हारी शादी हो गई थी। तो मैंने कहा अच्छा। तो मुझसे कह रहे थे कि मलाई मक्खन खा लो और मुझे रुपए मत देना। <laughs> मैंने कहा क्यों? तो कहा हाँ बस ऐसे ही। तो मैंने उनको यहाँ पे पाँच रुपये दे दिए थे, वो ले नहीं रहे थे बट फिर भी मैंने दे दिया। मैंने कहा नहीं मैं ऐसे नहीं लूँगी। फिर पूजा को देख लो क्या कर रही हैं और छोटी सी बिटिया को ले मैं इसके साथ में बहुत खेलती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, थोड़ा सा टाइम भी मेरा कट जाता है इस खेल के। और वो यहाँ पे रोने लग गई थी।
ऑटो वाले भैया। नमस्ते दीदी।
गाइस प्लीज़ मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो क्योंकि मेरे पास जितने भी कमेंट आते हैं ना वो मुझसे बड़ी हैं, जो मेरी ही तरीके से हैं, जिनके भी हस्बैंड नहीं है, उनके ससुराल में गलत व्यवहार किया जा रहा है, बिल्कुल मेरी तरीके से उनको भी उनका हक नहीं दिया जाता है, उनको उतना रिस्पेक्ट नहीं मिलता है। तो ये चीज़ मैं कमेंट में पढ़ती हूँ ना तो मुझे बहुत बुरा लगता है क्योंकि जो मेरे साथ हो रहा है वो उन लोगों के साथ में भी हो रहा है। ये कब बंद होगा मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ हम लोगों को हिम्मत नहीं हारनी है और ऐसे ही डटे रहना है। बस मिलूँगी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो मेरी वीडियोस।